पुलिस उनकी शिकायत पर कोई कारवाई ही नहीं कर रही नमस्कार मैं हूं किरन आप देख रहे हैं निउस टाइम नेशन राइबरेली में बीते दिनों एक बुज़ूर्ग पर कुछ लोगों ने हमला किया था ये मामला महराज गंज स्थानक्षेत के टीका खानपुर गाओं का बताया जा रहा है पीड़ित की माने तो बीते 22 जुल उनकी बात हो ही रही थी कि गाओं के अनिल नाम के शक्स ने उन आदमियों के साथ मिलकर बुज़ूर्ग को पीटना शुरू कर दिया बुज़ूर्ग पर हमला करीब 7 बजे हुआ था जहां पर सबसे पहले तो उन्हें डंडों से हमला करके गिरा दिया गया और फिर उन पर चाख्मों से भी हमला किया गया पीर्ट का कहना है कि उनका आरोपियों से कोई बैर नहीं था कभी कोई जगड़ा भी नहीं हुआ लेकिन उस दिन अचानक सामने से आकर उन्होंने हमला किया और फोन लेकर भाग गये दलक क्या नाम है आपका रामपरसाथ हैं अमारत कोई मामिला था नहीं हम दुकान पर से जा रहे। और कली में जो गए 7 बजे करी तो इक जाली में छिपे रहें और कही नाम का दादा रस्ता बता दियो माहा करे पीर्ट का कहना है कि इस बात की शिकायत उन्होंने पुलिस से की तो पुलिस ने इस मामले को नजर अंदाज ही कर दिया जिसे वो परेशान हो गए और स्पी के पास अपनी फर्याद लेकर आए है हाँ धाने में तुभी पिसंदिया आठें कुछ नहीं हुआ है कोई कातिवाही भी तक कोई नहीं नहीं कुछ नहीं हुआ फिलाल पीडित का कहना है कि एस पी ने उनकी फर्याद सुन ली है और जल्द ही कारवाई का आश्वासन भी दिया है यह खबर हमारे समवाद दाता मुहमद तौफीक के साथ अनराग मिश्रा ने कवर की है आपको यह खबर कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आप यह खबर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो करें इसके अलावा अगर आप इस खबर से यूट्यूब के जरीए रूबरू हो रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिलकुल ना भूलें नमस्कार मसल मॉप, प्योर्टी, पोटेंशी और परफेक्शन फ्यूल फॉर जेंपियर्स सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल न्यूस टाइम नीशन और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं और हाँ, खबरे पसंद आजाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें